Lok Sabha चुनाव से पहले INDIA गठबंधन के लिए Maharashtra में सीट शेयरिंग सरदर्द बन गया है। लोकसभा चुनाव से पहले INDIA गठबंधन के लिए Maharashtra में सीट शेयरिंग सरदर्द बनता दिख रहा है। बताया जा रहा है कि Congress ने 48 लोकसभा सीटों में से 22 पर अपने उम्मीदवार उतारने का प्लान बनाया है, जबकि शिवसेना यूबीटी ने 23 सीटों पर दावा ठोका है। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि ऐसी स्थिति में शरद पवार की एनसीपी के लिए क्या बचेगा। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Congress नेतृत्व सीट शेयरिंग के मुद्दे पर चर्चा के लिए अगले हफ्ते शिवसेना यूबीटी और एनसीपी के नेताओं के साथ मुलाकात कर सकता है। आपको बता दें कि शुक्रवार को Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने प्रदेश के नेताओं के साथ बैठक की थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पार्टी के कुछ नेताओं का कहना है कि एनसीपी के शरद पवार गुट और Uddhav Thackeray की शिवसेना यूबीटी के साथ सीट बंटवारे के मुद्दे पर भी पार्टी की चर्चा हुई है। कहा जाता है कि नेताओं ने खड़गे को बताया कि एनसीपी में अजीत पवार के विद्रोह और एकनाथ शिंदे के सेना में विभाजन के बाद किसी भी सहयोगी दल का अपने पारंपरिक चुनाव चिन्हों पर पूरा नियंत्रण नहीं है। सिर्फ Congress के पास अपने चिन्ह पर पूरा नियंत्रण है और इस बात पर सीट बंटवारे के दौरान गौर किया जाना चाहिए। हालांकि शिवसेना यूबीटी के साथ भी मंथन होने के बाद ही सीटों को लेकर फैसला लिया जा सकता है। हाल ही में शिवसेना नेता संजय राउत ने बयान दिया था कि उनकी पार्टी 23 सीटों पर चुनाव लड़ेगी और Congress को जीरो से शुरुआत करनी होगी। हालांकि Congress अध्यक्ष ने पार्टी के नेताओं से इस तरह की बयानबाजी न करने और इस पर टिप्पणी न करने को कहा है। आपको बता दें कि 2019 के आम चुनावों में Congress ने 25 सीटों पर चुनाव लड़ा था, लेकिन सिर्फ एक सीट जीती थी। एनसीपी ने 19 सीटों पर चुनाव लड़ा था और 4 पर जीत हासिल की थी। वहीं शिवसेना बीजेपी के साथ गठबंधन में थी, उसने 23 सीटों पर चुनाव लड़ा और 18 पर जीत हासिल की थी।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.